भारत माता की। यार ये तंबू अगर ऊपर नहीं हुआ तो 45,000 करोड़ की योजना कोई लाभ नहीं है। ये तंबू हिलना चाहिए जब जय बोले तब, क्योंकि वो जो यहाँ काले झंडे दिखाने वाले थे उनका मुंह काला इसी से होने वाला है। भारत माता की, भारत माता की। गंगापुर की पवित्र पूजित धरती पर आयोजित आज इस कार्यक्रम में मंच पर विराजमान Rajasthan के यशस्वी मुख्यमंत्री श्रद्धेय भजनलाल जी, Rajasthan के सम्माननीय प्रदेश अध्यक्ष चित्तौड़ के सांसद आदरणीय सीपी जोशी जी, Rajasthan सरकार के गृह राज्य मंत्री आदरणीय जवाहर बेडम जी, मंच पर उपस्थित भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष आदरणीय मुकेश दाधीच जी, आदरणीय विजय बैंसला जी, आदरणीय मान सिंह जी, आदरणीय चेयरमैन साहब, मंच पर उपस्थित सभी वरिष्ठ कार्यकर्ता बंधु, जनप्रतिनिधिगण, इस देरी से आने के बावजूद भी इतनी बड़ी संख्या में उपस्थित यहां मेरे मातृशक्ति, युवा साथियों और पत्रकार मित्रों, ये गंगापुर में अब की बार जो स्वागत हुआ है भाई, जो स्वागत हुआ है, बाकी पिछली बार जब मैं गंगापुर आया था तब गंगापुर में आपके नेता जो यहाँ थे गंगापुर के तत्कालीन सरकार में, वो झंडी लेकर के काला झंडा दिखाने के लिए आए थे। और उस दिन मैंने यहां पत्रकार वार्ता में कहा था, अगली बार गंगापुर आऊंगा तब ERCP की सौगात लेकर के आऊंगा, नदी जोड़ने की परिकल्पना के रूप में लेकर आऊंगा। और मैंने कहा था इसी गंगापुर की धरती पर मैंने पत्रकारों से बात करते हुए, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से बात करते हुए कहा था, ये Rajasthan की जनता के साथ में और पूर्वी Rajasthan के प्यासे खेतों और प्यासे कंठों पर राजनीति करने का पाप जो इस अशोक गहलोत सरकार ने किया है, तो मेरे को तो काला झंडा दिखा रहे हो, जनता तुम्हारा मुंह काला करके रवाना करने वाली है। प्रचंड बहुमत के साथ Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी की सरकार सीपी जोशी जी के नेतृत्व में बनी। मैं बधाई देना चाहता हूं आप सबको, एक सरकार बनने की बधाई देना चाहता हूं और दूसरी बधाई देना चाहता हूं कि जो मोदी जी की गारंटी लेकर के मैं आपके बीच में आया था, जो बात मैं कह करके गया था कि एक महीने में Rajasthan की सरकार बनाओ, डबल इंजन की सरकार बनेगी, ERCP नहीं ERCP से भी बड़ा काम करके आपको दूंगा।
45,000 करोड़ रुपए की परियोजना केवल Rajasthan में काम के लिए, मध्य प्रदेश में 30,000 करोड़ रुपया खर्च होगा। 75,000 करोड़ रुपया खर्च करके मध्य प्रदेश के 13 जिले और Rajasthan के 21 जिले के पीने के पानी की गारंटी, 2,80,000 हेक्टेयर सिंचाई की गारंटी और इस पूर्वी Rajasthan के सारे छोटे बड़े बांध और तालाब भरने की गारंटी लेकर के मैं आज आप लोगों के बीच में आया हूं। लेकिन मेरे को आपसे थोड़ी नाराजगी भी है भाई। वो नाराजगी ये है, जब मैं पिछली बार आया था तब मैं आपको वादा करके गया था और मुझे आपने भरोसा दिलाया था कि विधानसभा के चुनाव में आप मदद करोगे, पर आप लोगों ने पूरी मेहनत नहीं की, थोड़ा बहुत चूक गए। चूके कि नहीं चूके? अरे चूके कि नहीं चूके? चुप क्यों होगे बोलो? पर एक मौका और है आप लोगों के पास में, लोकसभा का चुनाव होने वाला है और मोदी जी ने अब की बार 400 पार का यह नारा दिया है। इस टोंक और सवाई माधोपुर की लोकसभा में आपने दो बार लगातार भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दिया, बड़े बहुमत के साथ में आशीर्वाद दिया है। लेकिन 45,000 करोड़ की योजना हो तो 4.5 लाख करोड़ रुपए, 4.5 लाख वोटों से जीतना बनता है कि नहीं बनता है? बनता है कि नहीं बनता है? जोर से बोलो, बनता है कि नहीं बनता है? वादा करो 4.5 लाख वोटों से जीत करके पिछला सारा हिसाब किताब बराबर करेंगे। बस सिर्फ इतना वादा कराने के लिए आप लोगों के बीच में आया हूं। इस योजना का शिलान्यास होगा। योजना का शिलान्यास जब होगा, मोदी जी का मंत्र भी है, जिसका शिलान्यास हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम करते हैं। तो शिलान्यास करेंगे और 5 साल में डबल इंजन की सरकार इसका उद्घाटन भी करेगी। आपके खेतों तक पानी पहुंचाएंगे, आपके घर तक पीने का पानी पहुंचाएंगे, मोदी जी की गारंटी को पूरा करेंगे। ये इतनी गारंटी लेकर के मैं आप लोगों के बीच में आया, क्योंकि समय बहुत हो गया है। आगे माननीय मुख्यमंत्री जी को 4 सभाएं और करनी है, माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी भी साथ में हैं। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं, आप सबको शुभकामनाएं देता हूं। बोलिए भारत माता की।
धन्यवाद माननीय गजेंद्र सिंह जी शेखावत, आपने जिस प्रकार का तोहफा दिया, निश्चित रूप से टोंक सवाई माधोपुर में कमल खिलेगा और अब की बार मोदी जी की गारंटी को पूरा करेंगे। मैं प्रदेश के यशस्वी प्रदेशाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के आदरणीय सीपी जोशी साहब से अनुरोध करूंगा कि वो आए और हमको संबोधित करें। आदरणीय सीपी जोशी साहब, ताली बजा के स्वागत करें जोरदार।
बोलो भारत माता की, भारत माता की। आज के इस धन्यवाद कार्यक्रम में हमारे बीच में उपस्थित जिन्होंने भागीरथी प्रयास करके Rajasthan में गंगापुर में गंगा लाने का काम किया, ऐसे Rajasthan के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय bhajan lal sharma जी, देश के जल शक्ति मंत्री माननीय गजेंद्र सिंह जी, यहाँ के लोकप्रिय सांसद जौनपुरिया जी, Rajasthan सरकार के गृह राज्य मंत्री जवाहर सिंह बेडम जी, यहाँ उपस्थित माननीय हमारे हेमराज जी, मान सिंह जी और मंचासीन सभी, समय की सीमा है, सभी हमारे पार्टी के नेतागण और गंगापुर के देवतुल्य जनता जनार्दन, माता बहनों, युवा साथियों, पत्रकार मित्रों, आज आप सब लोग मुख्यमंत्री जी को सुनने के लिए आए हैं, इसलिए मैं सिर्फ आप सबका आभार प्रकट करने के लिए और आपकी ओर से प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय भजनलाल जी का, माननीय गजेंद्र सिंह जी का और देश नहीं दुनिया के लोकप्रिय नेता आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का आभार प्रकट करने के लिए हम सब लोग आए हैं। एक बार जोरदार करतल ध्वनि से माननीय प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी और मंत्री जी का धन्यवाद। और मैं आपसे इतना ही कहूंगा कि मुख्यमंत्री जी, पिछले 5 साल भी यहां की जनता ने देखे हैं, वो चुनाव के समय आते आते देखा कि अब जनता के बीच में कैसे जाएंगे, तब उन्होंने कहा कि हम सिलेंडर सस्ता देंगे। लेकिन मैं आपका धन्यवाद इस बात के लिए देता हूं कि आप 30 दिन भी नहीं बीते मुख्यमंत्री बने हुए और मात्र 450 रुपए में आपने सिलेंडर देने का काम शुरू किया। आपने दूसरे माह में ही कहा कि किसानों को मैं 6000 मोदी सरकार दे रही है तो 6000 मैं दूंगा, और पहली किस्त के रूप में 2000 बढ़ाने का काम किया। किसान मित्रों, मैं जोरदार ताली बजाकर मुख्यमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार, चूंकि कई निर्णय आपने किए हैं, उन सारी बातों के बीच में नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं आपसे इतना निवेदन करना चाहता हूं और हम सब लोग संकल्प लेके जाएं। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने 10 वर्षों में जो ऐतिहासिक काम किए हैं, अभी हम धौलपुर से आ रहे हैं, वहां आज कोई न्याय यात्रा लेकर आने वाले हैं, जो सोने से, आलू से सोना बनाने वाले एक जादूगर आए हैं।
जो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, पहले तो भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी जो उनके पुरखों ने देश में धारा 370 लगाकर देश को तोड़ने का काम किया, अब न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। मुझे लगता है देश की जनता अब कह रही कि अब भैया माफ करो, अब आप इटली चले जाओ, देश की जनता को माफ कर दो। हमें प्रधानमंत्री चाहिए, देश का सेवक चाहिए, तो नरेंद्र मोदी जी जैसा, जिससे गांव, गरीब, किसान, युवा, महिला, हर वर्ग के उत्थान के लिए काम किया। तो मैं आप सबके चरणों में इतनी प्रार्थना करता हूं, टोंक सवाई माधोपुर इस बार रिकॉर्ड मतों से कमल खिलाना है। तैयार है? गंगापुर में कमल खिलाओगे, लोकसभा में आज लाखों वोटों से जिताओगे, Rajasthan में 25 के 25 कमल खिलाएंगे, देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के रूप में तीसरी बार प्रधान सेवक के रूप में बैठे, इसके लिए हम संकल्प लेंगे। तो उठाओ दोनों हाथ और संकल्प लें, बोले भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।